सीटेट का फॉर्म फिल करने के लिए आपको ctet.nic.in इस वेबसाइट पर आना है। सीधा अप्लाई फॉर सीटेट 2024 ऊपर एक पॉपअप जो बार बार आ रहा है उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको रीडायरेक्ट कर देगा। इस पर आप क्लिक करो तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और अप्लाई फॉर CTET July 2024 पर आपको क्लिक करना है। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो, नीचे आओगे तो अप्लाई फॉर CTET July 2024 लिखा रहेगा, इस पर आप क्लिक करो तो डायरेक्ट आपके सामने ये पोर्टल ओपन हो जाएगा CTET July 2024। और यहाँ पर आपको करना क्या है कि न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, ठीक है। न्यू रजिस्ट्रेशन करने के बाद जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो जो भी आपको लॉगिन डिटेल वगैरह होगा आप यहाँ पर फिल करोगे। आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करोगे, आपके आगे कुछ इस तरह से सारा डिटेल ओपन होगा और बोलेगा कि जो है अगर पेपर वन का आप फॉर्म फिल कर रहे हो तो आप वन थाउजेंड रुपीज़ दोगे और पेपर वन पेपर टू दोनों का फिल कर रहे हो तो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ दोगे। आई मीन अगर आप केवल एक पेपर दे रहे हो, लेट से पेपर वन का दे रहे हो तो हज़ार रुपये दोगे, केवल पेपर टू दे रहे हो तो भी हज़ार रुपये दोगे। और कोई ऐसा बच्चा है जिसने डीएलएड वगैरह कर रखा था, B.Ed भी कर रखा था, तो वो पेपर वन पेपर टू दोनों देगा, तो इन that case उसको केवल ट्वेल्व हंड्रेड का फी का पेमेंट करना होगा। यहाँ पर क्लिक करोगे तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन खुल जाएगा, जो भी सारा इंफॉर्मेशन वगैरह चाहते हो वो सारा कुछ आप देख कर यहाँ समझ सकते हो। यहाँ पर वही सब बेसिक बातें दी हुई हैं कि फॉर्म फिलिंग सात मार्च से शुरू हो गया है और लास्ट डेट फॉर्म फिल करने का दो अप्रैल है, till any further date extension. और डेट ऑफ एग्जामिनेशन इन्होंने दे दिया है कि सात जुलाई 2024 है। पेपर ऑफलाइन मोड में सात जुलाई 2024 को आपको एक एग्जाम सेंटर एलोकेट होगा और वहां पर आपका बुकलेट वगैरह आएगा, ओएमआर शीट वगैरह वाले फॉर्मेट में पेपर आपको देना होगा। क्लिक here to proceed पर आप क्लिक करोगे, नीचे की तरफ आकर यहाँ देखोगे सारा डिटेल आपको फिल करने के लिए कहेगा। मैं बेसिक डिटेल फिल कर दे रहा हूं, ध्यान दीजिएगा जो भी डिटेल मैं फिल कर रहा हूं ये डमी डिटेल है, केवल आपको दिखाने के लिए। यहाँ पर आप अपना डिटेल फिल करोगे तो कैंडिडेट नेम में मैंने Delhi Bytes का नाम फिल कर दिया, फादर्स नेम में मैं अपना नाम फिल कर देता हूँ, मदर्स नेम में Delhi Bytes के हैंडलर का नाम मैं फिल कर देता हूँ, डेट ऑफ बर्थ ऐसे ही मैं कोई सा भी रैंडम डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। आप ऑब्वियसली अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे, मैं ऐसे ही कुछ डाल दे रहा हूँ, ठीक है, रैंडम सा। जेंडर मैं मेल डाल दे रहा हूँ, आप अपना जेंडर डालेंगे। आइडेंटिटी टाइप में जो भी आपके पास आईडी कार्ड वगैरह कुछ भी यहाँ पर हो आप उसको फिल कर सकते हैं। मैं बस ऐसे ही वोटर आईडी लिख दे रहा हूँ। अब यहाँ बोलेगा वोटर आईडी नंबर वगैरह डालना है, तो मेरे को आइडिया नहीं, मैं ऐसे ही लिख दे रहा हूँ D N J one two three four five, voter ID number हो गया। अदरवाइज आप कुछ और भी जो भी आप चाहो यहाँ पर फिल कर सकते हो, जो भी आपको लगे, जो भी आपके पास वैलिड प्रूफ वगैरह हो, और नहीं हो तो any other valid government identity with photograph आप डाल सकते हैं, उसमें कोई बहुत समस्या का विषय नहीं है। बाकी आप कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह यहाँ पर फिल करेंगे। मैं Delhi Bytes के प्रीवियस ऑफिस का नंबर फिल कर दे रहा हूं यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर एड्रेस फिल कर दिया है, यहाँ पर मैंने एक डमी सा एड्रेस फिल कर दिया है और ये वाला नंबर है वो मैंने फिल किया है जिसपे आप कांटेक्ट करके Delhi Bytes के प्रिपरेशन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। One of the best preparation classes वन टू वन इंटरेक्टिव में क्लासेस Delhi Bytes पर आप ज्वाइन कर सकते हो गूगल मीट पर, जहाँ पर 100% एश्योरेंस रहता है सिलेक्शन को। अगर आप नहीं सेलेक्ट हो पाओगे तो दोबारा हम सभी कैंडिडेट्स को पढ़ाते हैं। तो बेसिकली ये व्हाट्सएप हैंडलर का नंबर है जिस पे आप कॉन्टेक्ट करते हो, उसी को मैंने यहाँ पर डमी डिटेल के तौर पर फिल कर दिया है। तो ये मैंने डमी फिल किया है, आप अपना नंबर यहाँ पर फिल करोगे, ठीक है। उसके बाद जो मेरा करस्पॉन्डेंस एड्रेस है मैं सेम फिल कर दे रहा हूँ। परमानेंट एड्रेस में भी आप अपना वो एड्रेस यहाँ पर फिल करोगे जहाँ प्रेजेंटली आप रहते हो। यहाँ पर आपको अपना परमानेंट वाला एड्रेस फिल करना है तो आप उसको टिक करोगे। पासवर्ड मेरे को कह रहा है, मैं ऐसे ही एक पासवर्ड बना ले रहा हूँ। पासवर्ड में वो कह रहा है कि तुमको अल्फाबेटिक भी रखना है, न्यूमेरिक कैरेक्टर भी रखना है, स्पेशल भी रखना है, तो उसी हिसाब से आप पासवर्ड बनाइएगा। सिक्योरिटी क्वेश्चन क्या है, what is the name of your first school, तो द बेस्ट स्कूल मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूँ Delhi Bytes, ठीक है। और मैं ऐसे ही जो है यहाँ पर कैप्चा जो फिल कर, कर, लिखा हुआ है मैं उसको फिल कर दे रहा हूँ और मैं सबमिट कर दे रहा हूँ। तो देखोगे कि फॉर्म सबमिशन का स्टेज वन कंप्लीट हो गया। आ, बस ये कह रहा है कि क्लोज करके जो भी सारा कुछ है सब ओके कर दीजिए, जो आपने सब कुछ फिल किया है आपके हिसाब से सही है ना, यस। वैसे आप चेक करोगे कि my name, father's name, mother name आपने सही चीजें फिल कर रखा है कि नहीं, डेट ऑफ बर्थ आपने सही फिल कर रखा है कि नहीं, जेंडर। देखो my name, father name, mother name, date of birth, gender, ये किसी केस में गलत नहीं होना चाहिए। ये दिक्कत हो, करोगे आप यहाँ पर तो आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। एड्रेस, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी का आप ध्यान रखोगे, ध्यान दीजिएगा। कैफे वाले भैया से फॉर्म नहीं फिल करवाइएगा, फॉर्म तुम खुद फिल करना। Log in detail, password, admit card download करने में हर तरफ दिक्कत होता है। और मैं इतना मान के चल रहा हूं कि आप टीचर बनने के लिए सोच रहे हो तो कहीं ना तो कहीं कैफे वाले भैया से ज्यादा ही ज्ञान तुम रखते हो, तो सेल्फ से एफर्ट डालिएगा। मैं कैफे जाने को मना नहीं कर रहा हूँ, कैफे जाकर भी फॉर्म आप खुद ही फिल करिएगा, ये नहीं कि उनसे फिल करवाने लगे, क्योंकि इसका भविष्य में मैंने देखा है बच्चों को ऑफन कई बार खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने सारा कुछ ओके करके मैं सबमिट एंड सेंड ओटीपी कर दे रहा हूँ और ये जो नंबर है मैंने फिल किया था उस पर ओटीपी आ जाएगा और उस ओटीपी को मैं यहाँ पर फिल कर दूंगा। तो मैं देख लेता हूँ, मेरे नंबर पर जैसे ही ओटीपी आएगा मैं इसको फिल कर दूंगा और मेरे नंबर पर ओटीपी आ गया है। बहुत सारे ऐसे लोग कैंडिडेट्स कह रहे थे ओटीपी नहीं आ रहा है, तो रात में फॉर्म फिल करिएगा या कोई दिक्कत हो तो एक दो दिन बाद आप फिल करिएगा, कई बार ट्रैफिक ज्यादा रहता है। सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म मैंने ओटीपी डालकर ओके कर दिया, फॉर्म आगे बढ़ गया है, स्टेज वन कंप्लीट हो गया है। मैं इसको सेव भी कर ले रहा हूं और जहां पर ईमेल आईडी वगैरह फिल करना था मैंने Delhi Bytes का बिजनेस मेल फिल किया है, आप ऑब्वियसली अपना ईमेल आईडी फिल करेंगे। यहाँ पर सारा कुछ रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट हो गया है। अब एप्लीकेशन फॉर्म के बेसिक डिटेल्स पर मैं आऊंगा और यहाँ पर जो जो कुछ मेरे को बोल रहा है मैं फिल करूंगा। पर्सनल डिटेल्स बोल रहा है, भाई पर्सनल डिटेल मैं यहाँ पर फिल करूंगा। बेसिक जो चीजें मैंने डाली थी पहले से है, नेशनैलिटी गर्व से इंडियन, कैटेगरी जो आपका कैटेगरी होगा आप फिल करेंगे, मेरा जनरल है मैं जनरल फिल कर रहा हूँ। और कोई भी डिसेबिलिटी वगैरह का बेंचमार्क है तो यस फिल करेगा। यहाँ पर आपका जैसा लागू होगा कैटेगरी आप फिल कर लीजिएगा। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आपका जो भी होगा आप फिल कर सकते हैं। मैं एम्प्लॉयड एज टीचर हूँ तो मैं यहाँ पर टीचर के तौर पर फिल कर दे रहा हूँ।
इनफैक्ट Delhi Bytes की जो भी फैकल्टीज आपको पढ़ाते हैं सारे के सारे majority of them government employee हैं या फिर उन्होंने अपने अपने टाइम में एग्जाम्स क्वालिफाई कर रखा है। तो Delhi Bytes पर सीटेट का one of the best preparation आपको देखने के लिए मिलेगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हो। खैर सेव एंड नेक्स्ट करेंगे आप। Are you sure you want to submit this section? Yes, I am damn sure I want to proceed. ठीक है, क्लिक करेंगे फिर apply for applying for paper one class one to five, paper two class six to eight या both paper one and paper two, जैसा आपका एलिजिबिलिटी हो उस हिसाब से आप फिल करोगे। और यहाँ तुम देखो टिक करोगे कि तुम डिप्लोमा कर रखे हो कि डिग्री कर रखे हो कि दोनों कर रखे हो। ठीक है, दोनों भी टिक कर सकते हो, कोई एक भी टिक कर सकते हो। B.Ed किए हो तो डिग्री करो, और अगर B.Ed नहीं कर रखे हो तो सभी केस में डिप्लोमा वाला टिक करोगे, तो दोनों भी कर सकते हो। या फिर जैसा आपको, मैं पेपर टू कर दे रहा हूँ, B.Ed वालों के हिसाब से कर दे रहा हूँ भाई, आजकल इनकी बहुत लगी पड़ी है। ठीक है, और यहाँ ध्यान देना, लैंग्वेज जो भी तुम फिल कर रहे हो ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मान लो मैंने यहाँ पर इंग्लिश चूज किया, लैंग्वेज वन, लैंग्वेज टू में मैं फिर से इंग्लिश चूज कर सकता हूँ। क्या दोनों का सेम मतलब है? नहीं भाई, दोनों का सेम मतलब नहीं है, दोनों अलग अलग होता है। यहाँ पर लैंग्वेज वन चूज कर दोगे तो पेपर में तुम्हारे साथ अलग हादसा होगा, और यहाँ पर लैंग्वेज वन चूज कर दोगे तो पेपर में दूसरा हादसा होगा। यहाँ आपको ध्यान देना है कि लैंग्वेज वन बहुत कॉशियस रहना है कि क्या चूज करें, इंग्लिश होना चाहिए, हिंदी होना चाहिए। हमारे साइड से स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेड रहेगा कि आप इंग्लिश चूज करो। वो क्यों है वो मैं कभी और मेरे वीडियो लेक्चर में एक्सप्लेन कर रखा हूँ, आप उसको देखिएगा, या फिर मैं वापस और एक्सप्लेन करके डाल दूंगा कि लैंग्वेज अलग अलग चूज करने पर क्या फर्क पड़ता है। तो यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी मैं चूज कर ले रहा हूँ। Minimum qualification for class six to eight, जो भी इसमें से आप फुलफिल कर रहे हो, क्या क्वालिफिकेशन आपके पास है सीटेट का पेपर देने के लिए, जो, जो कुछ बेसिक क्वालिफिकेशन होता है। तो सिक्स टू एट का टीचर बनने के लिए क्या है, क्या क्वालिफिकेशन है आपके पास, कि आप ग्रेजुएशन हो और डीएलएड कर रखे हो या डीएलएड के फाइनल ईयर में हो, या फिर आपके एरिया में जिस भी नाम से इसको जाना जाता है, या फिर आप फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ ग्रेजुएट हो और B.Ed कर रखा है, तो ऑप्शन नंबर टू चूज करो। ठीक है, इसी तरह बहुत सारा अलग अलग दे रखा है, बीएलएड कर रखे हो या फिर फोर ईयर इंटीग्रेटेड वाला B A B S C B Ed कर रखे हो, ये सब है। Special Education वाले में हो तो ये सब सेलेक्ट करो। तो यहाँ पर अलग अलग कंडीशन दे रखा है। आ, मैं यहाँ पर ऐसे ही टू नंबर वाला चूज कर लेता हूँ कि मान लो ग्रेजुएट हो और B.Ed कर रखा है। ठीक है, तो मैं दो नंबर वाला यहाँ पर सेलेक्ट कर दे रहा हूँ। ठीक है, अब पूछ रहा सब्जेक्ट ऑफर पर पेपर टू, तो मैथमेटिक्स एंड साइंस चूज करना चाहोगे, सोशल साइंस। देखिए इन दोनों में से आप कोई भी चूज कर सकते हो। ऑफन स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहता है कि जिस स्ट्रीम से हैं उसी स्ट्रीम से दोगे क्या। देखो यार, देना तो तुमको उसी स्ट्रीम से चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि दूसरा स्ट्रीम वाला दे दोगे तो तुम्हारा सीटेट का सर्टिफिकेट रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। इससे बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है, ऑनलाइन बहुत सारे लोगों ने कंफ्यूजन फैला रखा है। बेसिकली आपका सीटेट पास होना जरूरी होता है, लेकिन सब्जेक्ट आप यहाँ वही चूज करिए जिस सब्जेक्ट से आपको ऑब्वियसली उसमें आप ज्यादा बेहतर करोगे। तो मैथमेटिक्स एंड साइंस है तो वो चूज कर लीजिए, सोशल साइंस है तो सोशल साइंस चूज कर लीजिए। और यहाँ अगर मान लो मैंने पेपर टू चूज कर रखा तो मैं डिग्री इन एजुकेशन ही मैं सेलेक्ट करूंगा। एग्जामिनेशन सिटी वन क्या कह रहा है, तो मैं दिल्ली चूज कर ले रहा हूँ और दिल्ली नॉर्थ कर दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ मैं क्या कर दे रहा हूँ, उत्तर प्रदेश कर दे रहा हूँ, यहाँ मैं गाजियाबाद कर दे रहा हूँ, यहाँ मैं उत्तर प्रदेश कर दे रहा हूँ और उत्तर प्रदेश में जहाँ जहाँ पड़ रहा है मान लो मैं मेरठ कर दे रहा हूँ, क्योंकि मैंने जो मेन जो अपना दिल्ली एनसीटी भर रखा है ना, देखो कि एकदम आसपास का ही मेरे को दे रहा है सारा कुछ। हरियाणा कर दे रहा हूँ तो फरीदाबाद, गुड़गांव, ताकि दिल्ली वाले आदमी इजीली वहाँ पर रीच कर सकें। और यहाँ पर मैं सिक्योरिटी पिन जो कैप्चा वगैरह है ये मैं डाल के फिल कर दे रहा हूँ। सेव एंड नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। Are you sure you want to submit this section? Yes, I am damn sure. ठीक है, इस पर ओके कर दोगे, आपको ये नेक्स्ट पेज पर लेके आएगा। फिर कह रहा है कि पासिंग स्टेटस क्या है, ध्यान देना अपीयरिंग वाले कैंडिडेट भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। इनफैक्ट तुम Teacher Education के डिग्री के फर्स्ट ईयर में भी हो ना तो भी फॉर्म फिल कर सकते हो। अपीयरिंग वाला टिक करके फिल कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो मैंने अपीयरिंग सेलेक्ट कर लिया, अब तुम इसी साल B.Ed में एडमिशन लिए हो तो जिस साल भी एडमिशन लिए हो ये फिल करके कंप्लीट कर दो, आप एलिजिबल हो, उस पर आप निश्चिंत रहिएगा। पास्ड हो तो पास्ड फिल कर दो, मैं ऐसे ही पास्ट फिल कर दे रहा हूँ, जिस साल भी पास की हो वो फिल कर दो, मैं ऐसे ही 2021 कर दे रहा हूँ। कोर्स स्ट्रीम नेम जिस भी से आपने किया, एजुकेशन, एलिमेंट्री एजुकेशन ऑब्वियसली, ठीक है, जो भी B.Ed वगैरह जहां से भी आपने कर रखा है। मैं मान लो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से कर रखा हूं तो मैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली फिल कर दे रहा हूं भाई, आप अपना यूनिवर्सिटी फिल करोगे, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, ठीक है, मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से कर रखा है तो मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का फिल कर दिया हूँ, ठीक है। कोर्स स्ट्रीम नेम एजुकेशन यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर रखा था। रिजल्ट मोड परसेंटेज है, ठीक है, जो भी आपका आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे। और इंस्टीट्यूट पिन कोड जो आपका हो आप डाल देंगे, ठीक है, एक second, just second. Total marks ऐसे ही मैं डाल दे रहा हूँ 2000, कितना मिला ऑब्टेन्ड मार्क्स Delhi Bytes के स्टूडेंट 1900 मिला, ठीक है। इंस्टीट्यूट कोड 11009, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर कैप्चा फिल कर दे रहा हूँ twenty seven D four zero one, ठीक है। Save and next. Are you sure you want to submit this section? Yes sure. और सीधा फोटोग्राफ पर आ गया। यहाँ पर मुझे एक फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, मैं एक फोटो और सिग्नेचर चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ पर वो मेरे को फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने को बोल रहा था, मैंने चूज फाइल करके सेलेक्ट करके अपलोड कर दिया। जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है यहाँ पर क्लिक करके चेक कर सकते हो। मैंने यहाँ पर डेमो फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर कैप्चा भरूंगा और मैं आगे बढ़ जाऊंगा, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट करूंगा। Do you wish to submit document form finally? Yes. सारा कुछ मैं यहाँ पर आ गया हूँ, फाइनल सबमिशन वाले पेज पर आ गया हूँ, सारा डिटेल यहाँ पर शो कर रहा है, सब कुछ आपके सामने है। ये फोटो सिग्नेचर जो मैंने अपलोड किया था वापस से कह रहा है कि सब कुछ आप चेक कर लीजिए भाई, सब कुछ सही है ना, my name, date of birth, जो कुछ भी आपने एलिजिबिलिटी वगैरह में सब कुछ फिल कर रखा था सब कुछ टिक कर लो, सब कुछ सही है तो ओके। यहाँ भी टिक कर लो, यहाँ भी टिक कर लो, यहाँ भी टिक कर लो, और I agree पर टिक कर लो। फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन पर क्लिक करो। Are you sure want to submit this application form? Yes, I am damn sure. अब लिख रहा है your email ID is yet to be verified, click here to verify your email ID first. मैं इस पर क्लिक करूंगा। ईमेल आईडी Delhi Bytes का business mail contact at the rate Delhi Bytes dot in, वो मैंने मेल फिल कर रखा है, मैं यहाँ डाल दूंगा। वो मेरे को कुछ मेल पर सेंड करेगा, वो देख लेते हैं क्या सेंड करेगा, जिससे कि वो वेरीफाई कर लेगा। अभी कह रहा है कि मेरे मेल आईडी पर ओटीपी भेजा है, चेक कर लेते हैं भाई भेजा है कि नहीं भेजा है। तो ये मैंने मेल आईडी ओपन कर लिया, आपके सामने देखो सबसे टॉप में सीटेट का ईमेल आया है, मैं इस पर क्लिक करूंगा। इन्होंने यहाँ ओटीपी भेजा है seven three five zero two five, तो मैं यहाँ भर दूंगा seven seven three five zero two five, verify, ये वेरीफाई हो गया, ठीक है। Click here to go home, your email ID successfully verified. Pay examination fee, pay examination fee पर मैं क्लिक करूंगा, ऑनलाइन पेमेंट पर मैं क्लिक करूंगा, प्रोसीड फॉर पेमेंट पर मैं जाऊंगा, ओके मैं करूंगा, ठीक है, और यहाँ पर मैं ओके करूंगा, ठीक है। जो भी ट्रांजैक्शन चार्ज वगैरह होगा वो अलग-अलग लगाएगा अपना। यहाँ पर आप जो भी चूज़ करोगे, लेट से यूपीआई से करना चाहते हो यूपीआई कर सकते हो, जो कुछ भी चाहो आप चूज़ कर सकते हो। ये सारा बैंकिंग का डिटेल वगैरह यहाँ पर मेंशन्ड है। और सबसे इंपॉर्टेंट और बेस्ट बात क्या है, Delhi Bytes डॉट इन पर आओगे या फिर Delhi Bytes के यूट्यूब चैनल पर क्लिक करो, वहां पर आओगे तो वीडियोस में जब जाओगे तो तुम देखोगे यहाँ पर कुछ दिन पहले ये डाला गया है डिटेल्स ऑफ सीटेट का प्रिपरेशन क्लास। ये one of the best preparation class है। अगर आप Delhi Bytes के फर्स्ट टाइम व्यूअर हैं तो यूट्यूब पर मैराथन सीरीज और इन सब चीजों के चक्कर में मत पड़ो। तुम अपना सिलेक्शन देखो कि तुमको बेस्ट वे में कैसे पर्सनल गाइडेंस मिल सकता है, तुमको बेस्ट वे में पर्सनल ट्यूटर कैसे मिल सकता है, बेस्ट वे में तुमको कैसे चीजें कराई जा सकती हैं। इस बात का हंड्रेड परसेंट गारंटी रहे कि तुम्हारा सिलेक्शन हो जाए, और इस बात की गारंटी रहे कि तुम्हारा सिलेक्शन ना हो तो तुमको वापस पढ़ाया जाए। क्योंकि इधर उधर प्रिपरेशन के नाम पर कुछ भी करने से ज्यादा जरूरी ये है कि आप जैसे भी प्रिपेयर करो, आपका सिलेक्शन हो, आपका दो पैसा चाहे ज्यादा लगे, आप लिस्ट में रहो। आने वाले समय में टीचर के फील्ड में बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली हैं। ये सीटेट का एग्जाम ऐसा है कि बहुत डिसाइडिंग फैक्टर होगा, आप बस तटस्थ नहीं रख सकते हो, किनारे बैठ के देख रहे हैं फ्री के नाम पर कहीं भी आपका कट गया, क्योंकि एग्जाम क्वालिफाई करना जरूरी है और अच्छे से अच्छे मार्क्स से क्वालिफाई करिए। Delhi Bytes के क्लासेस की one of the best features आपके स्क्रीन पर मेंशन है। One to one interaction batch होता है, टीचर के साथ सीधे गूगल मीट पर माइक को एक ऑन करके बात कर सकते हो, नोट्स वगैरह मिलेगा, प्रैक्टिस वर्कशीट, इंडिविजुअल अटेंशन वगैरह देखने के लिए मिलेगा। क्लासेस का बेसिकली ये टाइम टेबल है, थर्टी फर्स्ट मार्च के अराउंड से हमारा क्लासेस शुरू होगा। डिटेल वीडियो लेक्चर मैंने बताया, आप उसको जाकर देख सकते हो, या फिर ये कोड लिख करके आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हो। 24 टू 48 आवर्स का आप वेट करिएगा, मेरी व्हाट्सएप हैंडल एक वीडियो का लिंक भेजेंगी, कंप्लीट सीटेट के बैच का डिटेल मिल जाएगा, जो भी फी वगैरह पेमेंट करना है, कैसे Delhi Bytes से प्रिपरेशन क्लासेस वगैरह कराई जाती हैं, सारा डिटेल देखकर आप Delhi Bytes पर one of the best preparation कर सकते हो। इसके बाद भी कोई डाउट और क्वेरी रह जाए तो आप मेरे से Instagram पर भी जुड़ सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी आप Instagram पर सर्च करिए। सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। And one of the most important thing कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Teacher Education Resource वाला Telegram ग्रुप दे रखा है। सीटेट का एग्जाम क्वालिफाई करना है तो do join that Telegram group. Best wishes and God bless you.